नमस्कार, स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर आप सबका हार्दिक स्वागत। मैं Deepti Arya आज आपके सामने लाई हूँ बहुत ही रोचक तथ्य जो हर भारतीय को जानने चाहिए। तो चलिए जानते हैं आज भारत देश के बारे में कुछ ऐसी बातें जो शायद हम नहीं जानते और हमको जानना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं अपने भारतीय ध्वज यानी तिरंगे की। इसको पहली बार 1906 में फहराया गया था। लाल, पीले और हरे रंग की तीन क्षैतिज पट्टियों वाला भारतीय ध्वज 7 अगस्त 1906 को पारसी बागान स्क्वायर कोलकाता में फहराया गया था। हमारे वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का पहला संस्करण 1921 में पिंगली वेंकैया द्वारा डिजाइन किया गया था। 24 स्पोक अशोक चक्र के साथ केसरिया, सफेद और हरी धारियों वाला वर्तमान ध्वज आधिकारिक तौर पर 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था और 15 अगस्त 1947 को फहराया गया था। क्या आप जानते हैं कि लॉर्ड माउंटबेटन ने 15 अगस्त को भारतीय स्वतंत्रता दिवस के रूप में क्यों चुना? क्योंकि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को 18 जुलाई 1947 को ही मंजूरी दे दी गई थी। लेकिन लॉर्ड माउंटबेटन ने भारतीय स्वतंत्रता की तारीख के रूप में 15 अगस्त को ही चुना, क्योंकि ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मित्र देशों की सेना के सामने जापान के आत्मसमर्पण की तारीख के साथ मेल खाता था। हमारा राष्ट्रगीत Vande Matram जो है वो एक उपन्यास का हिस्सा है। Bankim Chandra Chartterjee द्वारा रचित राष्ट्रीय गीत Vande Matram वास्तव में 1980 के दशक में लिखे गए उपन्यास Anandamath का हिस्सा था। इस गीत को पहली बार अठारह सौ छियानवे में Rabindra Nath Tagore ने लिखा था। Vande Matram को 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत के रूप में अपनाया गया था। क्या आप जानते हैं कि Rabindra Nath Tagore ने बांग्लादेश का राष्ट्रगान लिखा? आमार सोनार बांग्ला 1950 में Rabindra Nath Tagore द्वारा लिखा गया था। इस गीत की पहली 10 पंक्तियों को 1971 में बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम के दौरान उनके राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था। 1973 तक सभी राज्यों के राज्यपाल जो हैं वो स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्रीय ध्वज फहराते थे, लेकिन जब M Karunanidhi ने पीएम को पत्र लिखकर मुख्यमंत्रियों से स्वतंत्रता दिवस पर झंडा फहराने को कहा, तब 1974 से भारतीय ध्वज को सभी मुख्यमंत्रियों ने फहराना शुरू कर दिया। इस परंपरा को शुरू करने में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री M Karunanidhi की प्रमुख भूमिका थी। उन्होंने भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री Indra Gandhi को एक पत्र लिखा था, जिसमें दिल्ली में अपनाई जाने वाली विभिन्न प्रथाओं पर प्रकाश डाला और उनके इस सुझाव को केंद्र सरकार ने मान लिया। चलिए अब जानते हैं कि कौन से वो पांच देश हैं जो भारत के साथ साथ 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। जी हाँ, उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, कांगो गणराज्य, बहरीन और लिकटेस्टीन भी इसमें शामिल हैं। क्या आपको पता है कि Goa 1961 में भारतीय क्षेत्र में शामिल होने वाला अंतिम राज्य था? जी हाँ, 15 अगस्त 1947 को जब भारत को स्वतंत्रता मिली तब Goa पुर्तगाल के अधीन था। उसे 1961 में ही भारतीय सैनिकों द्वारा भारत में मिलाया गया। इस प्रकार Goa भारतीय क्षेत्र में शामिल होने वाला अंतिम राज्य था। जब हम भारतीय ध्वज की बात करते हैं तो क्या हम जानते हैं कि इसके निर्माण का अधिकार केवल एक स्थान पर ही है? जी हाँ, इसके निर्माण और आपूर्ति का अधिकार जो है देश में केवल Karnataka के धारवाड़ में स्थित Karnataka खादी ग्राम उद्योग संयुक्त संघ KKGSS के पास, यानी भारतीय ध्वज के निर्माण और आपूर्ति का अधिकार केवल इसके पास ही है। भारतीय मानक ब्यूरो के अनुसार राष्ट्रीय ध्वज का निर्माण केवल हाथ से काते गए और हाथ से बुने गए सूती खादी के सूतों से किया जाता है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, बहादुर शाह जफर, तात्या टोपे और नाना साहब जैसे अनेक सेनानी जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश सैनिकों के खिलाफ प्रतिरोध का नेतृत्व किया था। अगर आप सबको इससे रिलेटेड एक वीडियो और देखना हो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी वीर सावरकर के बारे में, तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, प्लीज़ जाकर आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि tiranga, हमारा भारतीय tiranga क्या दर्शाता है। इसकी केसरिया रंग की जो पट्टी है वो देश की ताकत और साहस को दर्शाती है। धर्म चक्र के साथ सफेद रंग की पट्टी शांति और सच्चाई को दर्शाती है, जबकि हरे रंग की अंतिम पट्टी भूमि की उर्वरता, विकास और शुभता को दर्शाती है। अंत में नमन करते हैं अपने भारतीय ध्वज को, अपने तिरंगे को, और इसी के साथ एक मेरा छोटा सा नमन इस गीत के माध्यम से। आशा करती हूँ आप सबको ये अच्छा लगेगा, और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन, ऐ वतन मेरे वतन, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, पहुँचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, पहुँचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, है वतन मेरे वतन, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, है वतन मेरे वतन।